स्टूडेंस के मन में हमेशा ये सवाल रहता है क्या पढ़ें कैसे पढ़ें और कितना पढ़ें साथ ये भी सवाल रहता है कि प्री के लिए में एग्जामिनेशन के लिए और इंटर्वू के लिए क्या अप्रोच होनी चाहिए हमें कितना लिखना चाहिए कैसे लिखना चाह तो आपको अपनी इन ही सभी सवालों का जवाब मिलने वाला है सेमिनार में जी हाँ स्टूडेंस उतकर्ष क्लासेस कंडट करवा रहा है एक सेमिनार ये सेमिनार होने वाली है 9 जुलाई को सुबह 10 बजे और इस सेमिनार में पार्टिसिपेट करने वाले हर स्टूडेंट को एक बुकलेट भी मिलेगी जिसमें उनको दो बोडल टेस्ट पेपर प्लास आर्च यह प्रीवियस यह का सॉल पेपर भी मिलेगा इतना ही नहीं स्टूडेंस इस सेमिनार के साथ साथ एक स्कॉलर्शिप टेस्ट भी ऑर्गिनाइज करवाया जा रहा है यह स्कॉलर्शिप टेस्ट और्गिनाइज करवाया जा रहा है एक नए बैच के लिए जो शुरू होने वाला है 13 जुलाई को तो जो कोई स्टूडेंस इस सेमिनार में और सेमिना के साथ साथ इस टेस्ट में पार्टिसिपेट करेगा और अगर उसकी टॉप 50 में रैंक आती है तो उसको मोका मिलेगा स्कॉलर्शिप जीतने का वो भी अप्टू 50 परसंट तो वाह क्या सुनहेरा मोका है स्टूडेंस के लिए कि उनको सेमिनार में इतना कुछ सीखनी को मिल रहा है प्लस अगर श्कॉलर्शिप टेस्ट दे के उसको इसमें कोई अच्छी रैंक लेके आते हैं तो श्कॉलर्शिप भी मिल रही है और इतना ही नहीं स्कॉलर्शिप में टॉप 50 रैंक आने लाने वाले स्टूडेंस को आज यसकी टैस सीरीज निसल्क मिल रही है तो अब आपके मन में सवाल ये आया होगा कि इसमें जो scholarship टेस्ट होने वाला है उसका criteria क्या है उसका syllabus क्या है तो students उसका syllabus क्योंकि इस seminar में भाग लेने वाले students हो सकता है LLV appearing हो या pass out हो तो इसका syllabus में हमने रखे हैं major acts जैसे IPC, CRPC, evidence, CPC and constitution तो ये 5 major acts आपके syllabus में रहेगा जो के लिए है और साती साथ ये test में 75 questions होंगे और ये test होगा 1R का और इस test में कोई भी negative marking नहीं होगी तू students जल्दी से अपने आपको अपको अन्रोल करवाईए खुद को test भी कीचिए प्लस मोका जीतिये scholarship जीतने का प्लस RGS की test series निसुल्क जीतने का थैंक्यू